हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में Sahi Jawab में। दोस्तों आज हम इस बात का Sahi Jawab ढूंढ रहे हैं कि Alcohol से आपके बॉडी के ऊपर क्या-क्या इफेक्ट्स हो सकते हैं, यानी कि ये Alcohol जो है वो आपको कहाँ-कहाँ पर जाकर के जो है वो हिट कर सकता है, बॉडी के कौन से कौन से चीज़ों के ऊपर इसकी वजह से अ, गलत जो है वो असर पड़ सकता है, बुरे असर पड़ सकता है। तो दोस्तों ये सब कुछ हम जानने वाले हैं डिटेल से, लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो दोस्तों इंतजार किस बात का है, आपको चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले Alcohol जो है वो आपके पेट को हिट करता है। पेट में भी अगर स्पेसिफिकली कहा जाए तो आपके पैनक्रियाज को बहुत ज़्यादा हिट करता है। तो ये जो पैनक्रियाज आपके हैं वो अ, अलग-अलग तरीके के एंजाइम्स भी अ, वहाँ पर सीक्रेट करते हैं, साथ ही साथ लीवर भी इसके साथ काम करता है। तो इन दोनों जगहों के ऊपर जो है वो ये बहुत ज़्यादा हिट करता है, जिसकी वजह से आपकी लिवर और पैनक्रियाज जो है वो अ, जो भी कोई ज़रूरी एंजाइम्स हैं उनको इर्रेगुलर मात्रा में रिसना शुरू कर देता है। यानी कि कभी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, कभी बहुत कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये सारे जो एंजाइम्स हैं वो बॉडी के अंदर अक्यूमुलेट हो जाते हैं। जो सरप्लस हो जाते हैं वो कहाँ जाएंगे, तो बॉडी के अंदर बिल्टअप होना शुरू हो जाता है और उसकी वजह से जो है वो और कॉम्प्लिकेशंस होना शुरू हो जाता है। तो इसकी वजह से होना क्या लगता है कि ये पैनक्रियाज और आपका जो लिवर है उसके फंक्शनिंग के ऊपर असर पड़ने लगता है। तो बेसिकली लीवर क्या करता है कि लीवर आपके अ, पूरे फूड को जो है वो ब्रेक डाउन करने के लिए हेल्प करता है, यानी कि अ, जो भी वेस्ट है उसको अलग निकालना है, जो भी प्रोटीन है, जो भी फैट्स है उसको बॉडी में सोख लेना है। साथ ही साथ Alcohol को भी ब्रेक डाउन करने का काम लीवर करता है, लेकिन कितना, अगर वो बहुत कम मात्रा में है तो ही लीवर उसको ब्रेक डाउन कर सकता है। अगर आप दारू जो है वो नशे के लिए पी रहे हैं तो फिर आपका लीवर इतनी दारू हैंडल नहीं कर सकता है, जिसकी वजह से लीवर को बहुत ही ज़्यादा हाइपर काम करना पड़ता है, जिसकी उतनी क्षमता नहीं है। और बाद में क्या होता है कि इसकी वजह से लीवर के ऊपर सूजन आना शुरू हो जाता है। इसके बाद होता यह है कि लीवर के ऊपर छोटे-छोटे स्कार्स लगना शुरू हो जाता है, घाव लग जाता है, कट लग जाते हैं। तो इसको कहा जाता है लीवर सोराइसिस, जो कि एक बहुत कॉमन, अ, एक समस्या है जो कि ड्रिंकर्स हैं उनके अंदर। तो ये अगर लीवर सोराइसिस हो जाए तो ये लाइफ थ्रेटनिंग होता है, क्योंकि कई बार लीवर ट्रांसप्लांट नहीं मिल पाता है और लीवर सोराइसिस को आप जो है वो रिवर्स नहीं कर सकते हैं। उसको अगर ठीक भी करना है तो भी बहुत बहुत समय लगता है और फिर भी वो हंड्रेड परसेंट ठीक नहीं हो पाता है। तो ये कई बार जो है वो लाइफ थ्रेटनिंग हो जाता है, क्योंकि अ, जब भी ड्रिंकर्स को लीवर सोराइसिस हो जाता है तो डॉक्टर उनको स्ट्रिक्टली Alcohol से दूर रखने के लिए कहते हैं और ये लोग क्या करते हैं कि एक दिन अब्रप्टली उनका Alcohol बंद कर देते हैं, तो इसकी वजह से विड्रॉल सिम्पटम्स होने लगते हैं और वो लोग Alcohol के बिना नहीं रह सकते हैं, जिसकी वजह से वो फिर से Alcohol पीते हैं और एक समय के बाद आपकी लीवर जो है वो अंदर ब्लीडिंग होना शुरू हो जाता है, वो फट जाता है। हम ऐसा ही कह सकते हैं हम, क्योंकि इतना वो इन्फ्लेट हो जाता है कि एक समय के बाद वो इन्फ्लेट भी नहीं हो सकता है। तो क्या होगा, तो वो ब्रेक हो जाएगा, तो उससे खून निकलना शुरू हो जाता है और इंटरनल ब्लीडिंग से और पेन से आदमी मर जाता है। इसके अलावा अगर किसी तरीके से वो लीवर डैमेज से बच भी जाए आदमी, तो लीवर का काम क्या है कि जो भी कोई फूड है उसको ब्रेक डाउन करना और उसमें से जो वेस्ट चीज़ें हैं वो किडनी की तरफ भेज देना। तो बेसिकली अगर आपका लीवर और पैनक्रियास ठीक तरीके से काम नहीं करेगा तो ये सारी टॉक्सिक चीज़ें जो हैं वो आपके बॉडी के अंदर ही रहेंगी। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि बॉडी के अंदर एक तरीके से जहर बनना शुरू हो जाता है जो अपने आप बॉडी को ही काटना शुरू करता है। तो ये सारी टॉक्सिक चीज़ें जो हैं वो आपकी बॉडी के बाहर नहीं पड़ती हैं, तो ये भी आपकी बॉडी को अफेक्ट करना शुरू कर देती हैं। अगली बात करें पैनक्रियास की, तो पैनक्रियास आपको पता है कि इंसुलिन भी उससे रिश्ता है जिससे कि आपके खून के अंदर की शुगर की मात्रा कंट्रोल में रहती है। तो ये पैनक्रियास का जो फंक्शन है वो ढंग से नहीं हो पाता है इसकी वजह से, ये दारू की वजह से। तो इसकी वजह से कभी इंसुलिन बहुत ज़्यादा रिसने लगता है, कभी बिल्कुल ही नहीं रिसता है। तो इसकी वजह से कभी ब्लड शुगर लेवल्स बहुत ही लो हो जाते हैं, तो कभी अगर इंसुलिन सही मात्रा में नहीं रिसता है तो बहुत ज़्यादा blood sugar levels shoot up हो जाते हैं, जिसको कहते हैं हाइपरग्लाइसेमिया। तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि एक तरीके का डायबिटीज़ ही है, लेकिन डायबिटीज़ के पेशेंट को क्या होता है कि through out his life span या जब से उसको डायबिटीज़ लगा है तो उसके ब्लड शुगर लेवल हाई ही रहते हैं। लेकिन यहाँ पर हमेशा हाई नहीं रहते हैं, कभी-कभी इतना ज़्यादा इंसुलिन सीक्रेट हो जाता है कि ब्लड शुगर लेवल्स एकदम ही ड्रॉप हो जाते हैं, वो आदमी बेहोश भी हो सकता है। तो ये इस तरीके से इर्रेगुलरिटी उसमें आ जाती है। अगली चीज़ है दोस्तों सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जिसके ऊपर भी बहुत बड़ा असर Alcohol छोड़ता है। तो बेसिकली Alcohol कर क्या रहा है कि जैसे ही वो ब्लड स्ट्रीम के अंदर सोख लिया जाएगा तो वो आपके नर्व एंडिंग्स जो है या नर्व सिग्नल्स जो है उसके साथ खेलना शुरू कर देता है। तो जो भी ब्रेन में नर्व सिग्नल्स जा रहे हैं एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में, तो उन सिग्नल्स के साथ ये खेलता है, जिसकी वजह से ये सिग्नल्स इर्रेगुलर हो जाते हैं, जिसकी वजह से कई बार जो लोग शराब पी लेते हैं उनको ऐसा अनुभव आता है कि वो उड़ रहे हैं या किसी और ही दुनिया में चले गए हैं, या उनको बिल्कुल हल्का-हल्का सा महसूस हो रहा है, वो ढंग से बोल नहीं पा रहे हैं, ढंग से बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं, या उनकी मोटर स्किल्स जो है और वो जो सेंसरी स्किल्स है वो ठीक ढंग से काम नहीं कर रही है। मान लीजिए यहाँ पर ग्लास रखा है तो वो कहीं यहाँ पर हाथ डाल रहे हैं कि अरे ग्लास क्यों पकड़ में नहीं आ रहा है, जबकि ग्लास यहाँ पर रखा हुआ है।
तो ये उनके स्किल्स जो हैं वो ठीक तरीके से काम नहीं कर रहे हैं। तो वो इसलिए होता है कि आपके ब्रेन के अंदर के जो सिग्नल्स हैं, वो ठीक तरीके से एक दूसरे से कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं। या Alcohol जाकर के उनको ब्लॉक करने की कोशिश कर रहा है। उसकी वजह से ये सारी चीज़ें होना शुरू हो जाता है। अगर आप बहुत लंबे समय तक Alcohol कंज़म्पशन करते हैं, तो फिर आपका जो फ्रंटल लोब होता है, यानी कि ये ब्रेन का सामने वाला हिस्सा, तो इसके अंदर जो है वो प्रॉब्लम आना शुरू हो जाता है। और फ्रंटल लोब के अंदर जो है वो आपका इमोशन सेंटर होता है। इसके अलावा आपका मेमोरी सेंटर भी यहीं पर होता है। तो सबसे पहले अफेक्ट करता है आपका इमोशन। तो जो भी कोई ड्रिंकर है, आपने देखा होगा ड्रिंक करने के बाद ये लोग बहुत ज़्यादा या तो हाइपर हो जाते हैं या तो बहुत ज़्यादा शांत हो जाते हैं। उनके इमोशंस के ऊपर जो है वो ज़्यादा उनका कंट्रोल नहीं रहता है। तो अगर वो आदमी बहुत ज़्यादा समय तक Alcohol कंज्यूम कर रहा है, तो हो सकता है कि उसके मूड स्विंग बहुत ज़्यादा हो या वो आदमी बाइपोलर भी हो सकता है आगे चलकर, कि एक पल में वो बहुत खुश है, एक पल में वो बहुत ज़्यादा दुखी है, अगले पल में वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है। तो ये सारी चीज़ें उसके साथ होना शुरू हो जाती हैं। इसके अलावा उसकी जो मेमोरी है वो ठीक ढंग से काम नहीं करती है। स्पेशली अगर देखा जाए तो शॉर्ट टर्म मेमोरी में बहुत ज़्यादा समस्याएं आती हैं। अगर आप दो मिनट पहले उसको कोई बात बताएंगे तो पाँच मिनट के बाद कुछ उसको याद भी नहीं रहेगा। तो ये सारी चीज़ें उसके साथ होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों, अगर वो आदमी उसके बाद भी नहीं रुकता है, अगर उसको थोड़ी बहुत मेमोरी में प्रॉब्लम आ रहे हैं, इमोशनल लेवल पर प्रॉब्लम आ रहे हैं, फिर भी वो आदमी अगर नहीं रुकता है, तो पूरी तरीके से ही आपका ब्रेन उससे डैमेज हो सकता है। क्योंकि पूरी तरीके से Alcohol आपके नर्व सिस्टम से खेल रहा है, उसको ढंग से काम नहीं करने दे रहा है और उसको मजबूर कर रहा है कि जो भी कोई सिग्नल्स हैं उनको वहां पर स्लो कर दिया जाए या मैनिपुलेट हो जाए। तो ये अगर आप बार-बार करेंगे तो वो सिस्टम जाहिर सी बात है ठीक ढंग से काम नहीं करेगी, तो पूरे ब्रेन के ऊपर इसका असर ज़रूर हो सकता है और परमानेंटली उसकी मेमोरी को जो है वो डैमेज भी हो सकता है। हो सकता है कि वो आदमी अपने पिछले लाइफ के सारे एक्सपीरियंसेस भूल जाए या अभी जो चल रहा है उसके बारे में भूल जाए, तो ऐसा कुछ भी उसके साथ हो सकता है। अगली चीज़ होती है डिपेंडेंसी। तो डिपेंडेंसी में क्या होता है कि आदमी को अगर ऐसा लगता है कि अ, किसी बुरे ख्याल से बाहर निकलने का या उसके डिप्रेशन से बाहर निकलने का Alcohol एक बहुत बढ़िया ज़रिया है, या उसको पीने के बाद जो है वो ऐसी चीज़ें मुझे याद ही नहीं आती है, मैं उन सभी चीज़ों को भूल जाता हूँ। तो ऐसे में आपका ब्रेन भी बायोलॉजिकली उसके ऊपर डिपेंड हो जाता है, उसको अपने इमोशंस को मैनेज करने के लिए वहाँ पर Alcohol का सहारा लेना पड़ता है। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर इमोशंस वहाँ पर मैनेज नहीं हो रहे हैं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ आपको एक हैलुसिनेशन स्टेट में ले जाया जा रहा है या आपको सिडेट किया जा रहा है, आपको एक तरीके की बेहोशी वाली हालत में लेके जाया जा रहा है, जिसकी वजह से आपको वो ख्याल नहीं आते हैं। ऐसा नहीं है कि वो ख्याल जो है वो आपके दिमाग से निकल जाते हैं, जैसे ही शराब का अमल कम हो जाएगा वो ख्याल फिर से आएंगे। तो बेसिकली वहां पर इमोशंस मैनेज नहीं हो रहे हैं, बस सिडेट हो रहे हैं। तो आपकी बॉडी जो है वो इमोशनली उसके ऊपर डिपेंड होती चली जाएगी और प्रॉब्लम जो है वो आगे शुरू होता है। जब आप शराब नहीं पीते हैं तो उसके जो विड्रॉल सिम्टम्स हैं वो और ज़्यादा आदमी को जो है वो परेशान करते हैं। पेट के अंदर क्रैम्प्स आने लगते हैं, सीवियर हेडेक होने लगता है, स्वेटिंग होने लगता है ऑल ऑफ अ सडन। उसकी जो हार्ट बीट है वो बहुत ज़्यादा इर्रेगुलर हो जाती है। उस आदमी को जो है वो सांस लेने में कई बार तकलीफ हो सकती है, बॉडी पेन हो सकता है या एंजाइटी हो सकती है, डिप्रेशन हो सकता है। ये सारे चीज़ें वहाँ पर हो सकती है। इसके अलावा हाथों में ट्रिमर्स होने लगते हैं, यानी कि अपने आप हाथ जो है वो कांपने लगता है या बॉडी के किसी भी एरिया में ट्रिमर्स शुरू हो जाते हैं। और अगर बहुत वर्स्ट केस है तो ये चीज़ें लाइफ थ्रेटनिंग भी हो सकती है, इसके अंदर उस आदमी की जान भी जा सकती है। तो इसके लिए अगर आपको अल्कोहल एडिक्शन छुड़वाना है तो प्रोफेशनली वहाँ पर हेल्प लेनी पड़ती है। ऐसे ही वो एक दिन उठ करके हमने बंद कर दिया, ऐसे नहीं छूटता है, उसके लिए प्रोफेशनल हेल्प वहाँ पर लेनी पड़ती है। इसके अलावा कुछ रेयर केसेस में, लेकिन अगर वर्स्ट केस है तो उसके अंदर सीजर्स भी आ सकते हैं उस आदमी को, यानी कि अकड़न आ सकती है, अकड़ी जिसे कहा जाता है, ब्रेन सीजर्स वैसे आ सकते हैं, जिसमें कि आदमी जो है वो पूरा कॉन्शियस खो बैठता है और पूरी तरीके से उसको जो है वो झटका जैसा लगने लगता है बॉडी के अंदर। और इसके अलावा हेलोसिनेशंस भी उसको हो सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों से बचने के लिए उसको आ, हम कहें कि पीरियोडिकली हमको बंद करना पड़ता है, एक दिन अचानक से बंद करके काम नहीं चलता है। दोस्तों अगली चीज़ आपकी पूरी डाइजेशन सिस्टम पे ये वहाँ पर हिट करता है। तो आ, हमने तो ये देख लिया कि पैनक्रियाज और लीवर के साथ ये क्या करता है, लेकिन आ, अगली बात इसमें ये होती है कि जब ये इंटेस्टाइन तक पहुंचता है अल्कोहल तो वहां पर भी डैमेज करना शुरू कर देता है। तो इसकी वजह से होता यह है कि जो भी कुछ आप खाते हैं तो उसके अंदर के न्यूट्रिएंट्स बॉडी ठीक तरीके से अब्सॉर्ब नहीं कर पाती है। एक तो लीवर ढंग से काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से खाना ठीक से आप ब्रेक डाउन नहीं कर सकते हैं, तो वैसा ही खाना इंटेस्टाइन में जा रहा है, इंटेस्टाइन में भी वो ठीक तरीके से अब्सॉर्ब नहीं हो पा रहा है, किडनी के ऊपर प्रेशर पड़ रहा है। तो इसकी वजह से जो है वो माल न्यूट्रिशन तो होता ही है, लेकिन सडनली डायरिया भी उस आदमी को हो सकता है, या जब वो स्टूल पास करता है तो बहुत ज़्यादा पेनफुल ये हो सकता है, उससे खून निकल सकता है। तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं।
और अगर वर्स्ट केस है, अगर वो बहुत ज़्यादा हेवी ड्रिंकर है तो उसके इंटेस्टाइन में जो है वो अल्सर्स डेवलप हो सकते हैं। तो ये अल्सर्स तो बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होते हैं, ये हद से ज़्यादा पेनफुल होते हैं। अगर आपके इंटेस्टाइन के अंदर अल्सर हो गया है तो इमीडिएटली सर्जरी करनी पड़ती है। अगर आपने गलती से भी कोई खा ली चीज़ तो वो आप इमेजिन कर सकते हैं कि आपके इंटेस्टाइन के अंदरूनी हिस्से में एक बहुत बड़ा अल्सर आ रहा है जो कि बहुत पेनफुल है। उसके ऊपर एसिड्स यानी कि पेट के अंदर के एसिड्स जा रहे हैं, उससे प्रॉब्लम हो रही है, खाना उसके ऊपर घिसा जा रहा है, तो कितना ज़्यादा पेन होगा। उस पेन के अंदर आदमी मर भी सकता है, इतना ज़्यादा पेन उसमें हो सकता है। तो जो लोग हेवी ड्रिंकर्स हैं उनको इस तरीके की समस्या आ सकती है। इसके अलावा जो हेवी ड्रिंकर्स हैं उनके अंदर हाइपर डिहाइड्रेशन की भी समस्या आती है। अगर हाइपर डिहाइड्रेशन होता है तो भी बहुत प्रॉब्लम बॉडी में आ जाते हैं। तो इसकी वजह से जो हेवी ड्रिंकर्स हैं वो बहुत ज़्यादा रिस्क पे हैं। साथ ही साथ कई बार ये जो अल्सर्स आते हैं उनका स्वरूप आगे चलकर कैंसर में भी बदल जाता है। तो ये लोगों को अ, यहाँ पर मुंह का कैंसर हो सकता है, गले का कैंसर हो सकता है, अ, अन्न नलिका का यानी कि फूड पाइपलाइन का अ, कैंसर वहाँ पर हो सकता है, इसोफेगस का कैंसर हो सकता है, लीवर का कैंसर हो सकता है, पैनक्रियाटिक कैंसर हो सकता है और इंटेस्टाइन के अंदर भी कैंसर इन लोगों को हो सकता है। तो बेसिकली ये लोग अगर शॉर्ट में बताना चाहूँ तो ये लोग कैंसर को बहुत ज़्यादा प्रोन होते हैं। अगला प्रॉब्लम दोस्तों आपके सर्कुलेटरी सिस्टम पर यानी कि आपके हार्ट के ऊपर आता है। तो Alcohol का कुछ असर ऐसा होता है आपके बॉडी के ऊपर कि आपका जो हार्ट है वो वीक होता चला जाता है, जिसकी वजह से वो ढंग से बॉडी को जो ब्लड है वो सप्लाई नहीं कर पाता है या पंप नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से आपको हार्ट फेलियर का खतरा है, हार्ट अटैक का खतरा है, स्ट्रोक का खतरा है। तो ये सारे खतरे उसके अंदर जो है वो आते हैं। इसके अलावा ब्लड प्रेशर या तो बहुत ज़्यादा हाई हो सकता है या बहुत ज़्यादा लो हो सकता है। इसके अलावा हार्ट बीट जो है वो भी इर्रेगुलर हो जाते हैं और अगर हार्ट बीट इर्रेगुलर हो रहे हैं तो और भी ज़्यादा चिंता की बात है, क्योंकि वो हार्ट कभी भी रुक सकता है, क्योंकि उसके बीट्स जो हैं वो रेगुलर नहीं है। बीच में ही वो बहुत ज़्यादा स्लो हो रहा है या बीच में ही वो बहुत ज़्यादा फास्ट हो रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में वो हार्ट फेल होने का खतरा बहुत ज़्यादा होता है। और अगर हार्ट की तरफ से ठीक तरीके से ब्लड पहुंच नहीं रहा है ब्रेन तक, तो आपको ब्रेन स्ट्रोक भी हो सकता है। तो देखिए, हाई ब्लड प्रेशर है या मैं कहूँ कैंसर भी है, हार्ट डिसीज उसको कुछ हो गया है, हार्ट अटैक हो गया है, तो उसके अंदर बचने के कुछ चांसेस हैं। उसको अगर अ, सही वक्त पर मेडिकल ट्रीटमेंट मिल जाए तो शायद वो आदमी बच जाता है। लेकिन अगर उसको ब्रेन स्ट्रोक हो जाए तो बचने की उम्मीद बहुत कम है, क्योंकि ब्रेन स्ट्रोक एक ऐसी चीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा फेटल हो जाती है। उस पेशेंट को जो है वो बचाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों रिप्रोडक्शन सिस्टम के ऊपर भी ये चीज़ बहुत ज़्यादा हिट करती है।
क्योंकि अ, अगर महिलाएँ अगर वहाँ पर अल्कोहल कंज़्यूम कर रही हैं तो उनको और ज़्यादा अ, इसके बुरे इफ़ेक्ट्स को सामना करना पड़ता है। क्योंकि एक तो पहली बात ये है कि अ, फीमेल बॉडी के अंदर एक एंजाइम होता है जिसका नाम होता है टेस्टोस्टेरोन। तो ये कम मात्रा में होता है, ये मेल बॉडी में ज़्यादा होता है। तो टेस्टोस्टेरोन क्या करता है कि उसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है अल्कोहल के लिए। तो इसकी वजह से आपने कभी भी देखा होगा तो महिलाओं को शराब जो है वो बहुत ज़्यादा उसका नशा हो जाता है और जल्दी हो जाता है मर्दों के मुकाबले। तो उसकी वजह ही यही होती है कि फीमेल बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन लेवल कम होते हैं, तो जो भी कोई अल्कोहल है वो डायरेक्टली ब्लड स्ट्रीम में एब्सॉर्ब हो जाती है, जिसकी वजह से उसका अमल ज़्यादा हो जाता है, चढ़ती ज़्यादा है। तो इसकी वजह से उसके इफ़ेक्ट्स भी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में उस औरत के अ, प्रेगनेंसी में बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं। हो सकता है कि जो बच्चा पैदा हो उसके अंदर कुछ क्रोनोलॉजिकल बीमारी आ जाए या डिफॉर्मिटी आ जाए या कोई अ, ब्रेन ठीक तरीके से डेवलप नहीं हो रहा है या अ, नर्वस सिस्टम पूरी तरीके से डेवलप नहीं हो रही है। ऐसे वहाँ पर प्रॉब्लम्स आ सकते हैं या वर्स्ट केस में वो औरत जो है वो इनफर्टाइल हो जाएगी, यानी कि वो बच्चे को जन्म नहीं दे पाएगी कभी भी। और अगर मर्दों के अंदर देखा जाए तो मर्दों के अंदर उनको इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है या इसके अलावा उनके स्पर्म्स में डिफॉर्मिटी आ सकती है। तो अगर स्पर्म्स में डिफॉर्मिटी है तो आगे चलकर बच्चा भी डिफॉर्मिटी वाला ही पैदा हो सकता है, उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो इस तरीके से ये आपके अ, सेक्सुअल लाइफ के ऊपर भी प्रभाव ज़रूर डालता है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो आपके मसल्स और स्केलेटल जो आपके बोन्स होते हैं उनके ऊपर भी ये बहुत ज़्यादा असर करता है। तो आपके मसल्स को कमज़ोर करता है, साथ ही साथ आपके बोन्स को भी कमज़ोर करता है। ओवर the time आपकी बोन डेंसिटी जो है वो कम होती चली जाएगी, जिसकी वजह से बोन्स कमज़ोर होंगे और छोटी-छोटी बातों पे आपके ब्रोन्स जो बोन्स जो है वो ब्रेक भी हो सकते हैं। साथ ही साथ शराब का प्रॉब्लम ये हो जाता है कि जब शराब आपके शरीर से बाहर निकलती है तो सब कुछ निचोड़ लेती है। उसके साथ मतलब जो ज़रूरी विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं, कैल्शियम होता है, वो भी शराब के साथ आपकी यूरिन के द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है, जो कि आपके बोन्स के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो एक तरीके से हम कहें कि जैसे ही आप शराब अंदर डालते हैं, आप आपके बॉडी के अंदर की सारी ज़रूरी चीज़ें खींच करके बाहर फेंक रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर बात की जाए तो इम्यून सिस्टम के ऊपर भी बहुत गहरा असर होता है, क्योंकि अल्कोहल जो है वो आपको मालनरिश कर देता है। तो आपके बॉडी तक सही मात्रा में प्रोटीन नहीं पहुँच रहा है, मिनरल्स नहीं पहुँच रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी इम्यून सिस्टम जो है वो वीक होती चली जा रही है। इसकी वजह से आपने देखा होगा कि जो हैवी ड्रिंकर्स हैं उनको बहुत जल्दी ज़ुकाम हो जाता है, बहुत जल्दी अ, वहाँ पर बुखार आ जाता है और तरीके के डिसीजेस भी बहुत जल्दी हो जाते हैं और अगर कोई वायरल कोई इन्फेक्शन है वो भी बहुत जल्दी कैच कर लेते हैं। तो अंदर से एक तरीके से वो आदमी खोखला हो जाता है। अगर आपने एक हैवी ड्रिंकर को देखा होगा तो ओवर the period या तो वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा ओबेस हो जाएगा या ज़रूरत से ज़्यादा श्रिंक हो जाएगा, हम कहें कि अ, बिल्कुल पतला हो जाएगा वो आदमी।
अंदर से ऐसा लगेगा कि सिर्फ हड्डियों का कंकाल बचा हुआ है। तो ये चीज़ें होने की वजह से इम्यून सिस्टम भी बहुत वीक हो जाती है। ऐसे लोगों को लॉन्ग टर्म में निमोनिया जैसी बीमारी भी हो सकती है या अ, उनको जो है वो रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स भी आ सकते हैं या लंग इन्फेक्शन जैसी बीमारी भी हो सकती है, थ्रोट इन्फेक्शन हो सकता है, पेट के अंदर इन्फेक्शन हो सकता है। तो इम्यून सिस्टम को भी आप एक तरीके से अ, तोड़ रहे हैं। भले ही आपको आपकी किस्मत अच्छी रही, आपको लीवर के ऊपर कोई डैमेज नहीं हुआ, हार्ट के ऊपर डैमेज नहीं हुआ, बाकी कुछ नहीं हुआ, फिर भी आप कहीं न कहीं आपकी इम्यून सिस्टम को वीक कर रहे हैं। अगर शराब की वजह से नहीं तो किसी और इन्फेक्शन की वजह से तो वो आदमी मर ही जाएगा। तो इसकी वजह से ये जो है वो बहुत ज़्यादा हानिकारक साबित होती है। तो दोस्तों ये सारी की सारी जगहें हैं जहाँ पर शराब जाकर के हिट करती है। अगर आपको शराब का एडिक्शन है तो ये सारी जगहों पर आपको जो है वो शराब नुकसान पहुँचा रही है। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, काम का लगा है, तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें और साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को शेयर करने की ज़रूर कोशिश करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों तक इसके जो दुष्परिणाम हैं वो जल्द से जल्द पहुंच सके और वो कहीं ना कहीं इस आदत से निजात पा लें।